यह हलो फ्रेंड्स, मैं दिबगुप्ता, तो आज का हमार सम है थर्मडादमी के उपर, यह सम एक्जाम में आयो हुआ है, मुमर्चटी में, फॉर मार्स के लिए, इन इयर 2004 में, इना कॉर्चुन में 1A में, तो यह किसमें क्या है, एक 10 kg का कॉपर लॉके, इसका इनिशेल टे सब्सक्राइब का, और हमें 1st law of thermodynamics का, यूज करके, हमें, सिस्टम का, इक क्यूरियम, temperature, find कर रहा है, तो देखते हैं, इस सम को, हम लोग, किस तरह से, solve करेंगे, क्या देखिए, सम में क्या दिया हुआ है, अ 10 kg कॉपर ब्लॉक, स्पेसिफिक ही, 0.4 kJ पर केजी, at 90 degree centigrade, is immersed into an insulated tank, containing 0.35 meter की वो order, at 30 degree centigrade, applying 1st law of thermodynamics, calculate the equilibrium temperature, यह से हम आया हुआ है, exam में, मैं 2004 में, question number का, ये, और 4 marks के लिए, इंके, तो सबसे बेल हम लखेंगे यहाँ पर इसका given data, कि यहाँ पर given में मुझे क्या क्या दिया हुआ है, तो देखिए, given data, तो यहाँ पर दिया हुआ है, copper block है, copper block है, जिसका key weight किनना है, 10 kg weight है, तो यहाँ पर mass दिया हुआ है, हम लोग लिखी निया पर मांस अफ कॉपर याद इस mc is equal to 10 kg mc is equal to 10 kg देन उसके बार उसका specific heat दिया हुआ है कॉपर गा then called as cpc हम लोग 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 लो जहां पर कर रहे हैं इसको एक इंसुलेट टैंक में इसेट कर रहे हैं जहां पर की वॉल्यूम धिया है वाटर का क्या इसमें वाटर है तो आइस भी नो तो वाटर का आएगा यहां पर वाटर को तो तो बीड अपर की आती बडलीव उसेी न्हीं मस्ता है करूं यहां पर आएगए नाओ अप्लाइग नव तो यहांति यहां he तो फाइड.. तूफाइड मेरा है आपको.. इनिशयल टेम्परेचर वीक्लिब्रेचर को फाइड करना है.. इक्विब्रेचर टेम्परेचर यद टूफाइड.. तो देखे यहां पर फर्स अप्लाइ करने से पहले हमें इसका कुछ चाहिए कि हमें किस तरह से हमें तो यहां पर देखे यहां पर लिखता हूं यहां पर किसका कंसेप्ट क्या होगा तो देखिए यहां पे क्या होगा एक लंप है इसका वेट 10 केजी है जो की है किसका कॉपर का सिर्ट किसका 22 लीवा के है रहे जेल टेंपरेचय केतना है मेरा 90 संथ। किसका पने अधिया है और में क्या तरहं शूरुघ इसका इसको करूंगा इसका यह water है, यह the water, इसका temperature है यहाँ पर 30 degree centigrade, तो यहाँ पर क्या होगा, जब यहाँ पर insert करूँगा, क्या होगा, heat loss और heat gain होगा, मतलब energy क्या होगा यहाँ पर, energy transfer होगी, तो as per the first law thermodynamic, okay, as per the first law thermodynamic, क्या होगा, heat loss by copper is equal to heat gain by water, okay, यह concept होगा उसका, तो क्या होगा यहाँ, heat gain, okay, मतलब heat पर लब क्या होगा, q, तो होगा, mc, t, क्या होगा, mc, delta, okay, heat loss होगा, normal m, mc, cpc, max minus mean, क्या होगा, max minus mean, okay, temperature of, okay, क्या हो रहा है, heat loss कर रहा है, तो maximum temperature क्या होगा, यहाँ पर, किसका होगा, initial temperature, tc, then, क्या होगा, then mean जो आएगा, यहाँ पर, तो होगा, after the equilibrium होने के बाद, जब यह क्या होगे, जब copper यहाँ पर डालूंगा, water के अंदर, तो क्या होगे, after some time क्या होजाए, यह दोनों का temperature सेम हो जाएगा, तो होगा, t will be the equilibrium temperature, क्या होगे, t will be the equilibrium temperature, क्या होगे, after some time, जो temperature आएगा हो, minus initial temperature, t, wi बोलो, यह tiw, यह temperature होगा, ti, c, और ti, w, initial temperature of copper, initial temperature of water, यह मेरा basic यहाँ पर concept है, इस तरह से मुझे solve करना है, तो आप देखे हैं, यहाँ पर, मुझे mass of copper तो पता है, mass of water पता है कि यहाँ पर वो w है, mass of water, mass of water नहीं पता है, तो as we know, mass of water फाइंड करने के लिए हमें क्या लगेगा, मैं पता है, एक formula होगे, हमें density पता होती है, किसकी water की, standard density होती है, thousand, तो देखे, क्या हो गए यहाँ पर, as we know, rho is equal to mass upon volume होता है, तो density चोब वोटर की मुझे पता है, कितनी होती हो, thousand, standard, तो मुझे यहाँ से mass of water मिलेगा, मुझे volume बता है, यहाँ पर, 0.35 meter cube dv है, इस तरह से मैंने mass of water लिखा लिए, तो देखे, हमें CPW जो हमें पता होती, standard होती है, 4.186 और 187, तो यह रहा मेरा all-or concept, अभी हम sum को क्या करेंगे, solve करेंगे, तो देखे, हम लोग सम किस तरह से solve करते हैं, तो let's start, तो मैं क्या क्या लगेगा, तो सबसे पहला मुझे लगेगा, यहाँ पिलकूंग हमें solution, this is my solution, तो यहाँ पर देखे, CP of water, यह आएगा, 4.187, मैंने नीडिया यहाँ पर, 4.187, किलो जूल पर, केजी, क्यालविट, यह क्या है, this is the standard, क्या है, standard, specific, heat, of water, यह क्या है, standard, specific heat, of water, यहाँ ना, next, यह होने के बाद, मुझे क्या हाँ चाहिए, यहाँ पर, density, यहाँ पर, density, okay, rho w is equal to 1000 kg, यहाँ पर यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, standard, specific, or standard density, standard density of water, this is the, standard density of water, क्या है, standard density of water, समझा आपको यह, now, तो मुझे find करना है, mass, therefore, mass of water, क्या होगा, what is my formula, mw, लिका लाया मुझे, तो mw is equal to, क्या होगा, यहाँ से क्या होगा, मुझे पता है, mw is equal to, rho of water, into volume of water, okay, it's called the volume of, sometime we can use, v को cross कर देंगे, समझा है कि यह volume है, कभी-कभी हम लोग, velocity वोल देंगे, करके हम लोग, v को cross कर देंगे, तो समझा कि यह, water है करके, यहाँ फिर इसको v रखिए, और जो velocity हैगा, उसको c कर दीजी, तो समझा आपको, तो मुझे पता यह कितना है, 1000 kg, density of the volume कितना है मेरा, 1000 kg पर, meter cube, 1000 kg पर, meter cube, water का unit किया है, volume D है, water का, meter cube, तो यह meter cube और meter cube, cancel हो गया, क्या बचा आपको, only kg, तो यह आपको answer आया, आपका यहाँ पर, कितना हैगा, 350, कितना आपको यहाँ पर, 350 kg, mass of water होगा, तो देखिए, यहाँ पर आया, mass of, water is equal to, 350 kg, आया, 9, तो देखिए, हम बोलेंगे यहाँ पर, t degree centigrade, क्या बोला मैंने यहाँ पर, t degree centigrade, B the, क्या रखा, T, B the, equilibrium temperature, क्या रखा यहाँ पर, B the, equilibrium temperature, as we know the formula, क्या आएगा, मेरा formula क्या है यहाँ पर, heat gain, heat loss, heat loss by, copper, is equal to, heat, gain by, water, यह मेरा formula है यहाँ पर, देखिए, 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 TICU लिगा मेरा, initial temperature, copper, is equal to, M, W, CPW, bracket of, T minus, Ti, W, value, देखिए, यहाँ से मुझे यह पता है, mass of copper, 10 kg, specific heat of copper, 0.4, दीए, 0.4 kJ per kg, यहाँ पर इने, इसको भी kJ per kg रख रहा हूं, और यहाँ पर भी kJ per kg रख रहा हूं, अगर यहाँ पर मैं करता है, Joule में, तो इसको भी Joule में करना है, पड़ता था मुझे, कि यह मुझे पता है, यह कितना है यहाँ पर, T I C, 90 degree, यह तो मेरा है question mark, MW, 350, specific heat of water, यह है मेरा specific water, 4.187, initial temperature of water, 30, solve करोगे इसको Kelsey में, then you will get the value, of T, को मिलेगा value of T, T is equal to, 30.163 degree, आपको देखना है, किस तरह सॉल करते हैं, हम देखेंगे आपको, किस तरह सॉल करते हैं, shift कमेटरीटीज करके, देखे, दोन साइट bracket, 10 into CPC, 0.4, bracket of, 90, minus, T unknown to X, okay, bracket close, is equal to, again bracket, 350 into, 4.187, bracket of T, that is, X question mark, minus, यहाँ पर 30, bracket close, bracket close, shift, solve, solve for X, yes solve for X की प्राया, इकर आपको answer, 30.163, यह रहा मेरा ऐसा, all about my sum, स्कूल कर सकते हो, और आगे इन फीचर भी आपको बहुत ही काम आए गए, आए, so thank you for watching my video.